Hey everyone, welcome back to Bela's kitchen corner. दोस्तों, गुआवा यानी कि अमरूद एक ऐसा फ्रूट है जो ना केवल खाने में टेस्टी होता है बल्कि इसके काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं। ये ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, आपके हार्ट को हेल्दी बनाता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, साथ ही ये कैंसर के पेशेंट और प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। तो चलिए आज अमरूद से बनने वाली एक बहुत ही खास और बहुत ही आसान सी रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो आज मैं आपके लिए बनाऊंगी अमरूद की चटनी यानी कि Guava Chutney. इसे बनाना बेहद आसान है, खाने में बहुत ही चटपटी, बहुत ही मज़ेदार होती है और आप इसे गर्मा गर्म पराठे या फिर अपने किसी भी फेवरेट स्नैक के साथ सर्व कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसे समोसे के साथ खाना पसंद करती हूँ और ये समोसा भी मैंने घर में ही बनाया है। इसकी रेसिपी मैं पहले भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ और अगर वो रेसिपी आपसे मिस हो गई है तो उसका वीडियो लिंक आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो बहुत ही आसान, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। लेकिन इससे पहले कि ये रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर करूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स आपको सबसे पहले और इमीडिएटली मिल जाए। और दोस्तों, अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स के साथ लाइक बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये वीडियो बहुत ही छोटा है तो इस वीडियो में आखिरी तक मेरे साथ बने रहिए। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देरी किस बात की, बनाना शुरू करते हैं ये बहुत ही चटपटी, बहुत ही मज़ेदार अमरूद की चटनी। तो आजकल मार्केट में काफ़ी अच्छे अमरूद मिल रहे हैं। इस रेसिपी के लिए आपने पके हुए अमरूद का इस्तेमाल करना है। तो मैंने यहाँ पे इस रेसिपी के लिए दो अमरूद का इस्तेमाल किया है। देखिए कितने बढ़िया ये अमरूद लग रहे हैं। मैंने इनको अच्छे से साफ करके धो के तैयार कर लिया है। अब हम इसमें चीरा लगाएंगे। करीब चार या पांच चीरा आपने इसमें लगाना है। इसको काटते वक्त आपने ध्यान से काटना है, आपने इसको स्लाइस नहीं करना है, मतलब कि पूरा नहीं काटना है, बस बीच में आपने इसके चीरा लगाते जाना है। तो मैंने यहाँ पे करीब चार या पांच चीरा इसमें लगाकर तैयार कर लिया है और ठीक इसी तरह से मैं दूसरे अमरूद पर भी चीरा लगाकर तैयार कर लूंगी। तो देखिए चीरा लगाने के बाद ये कुछ इस तरह का नजर आएगा। और लहसुन के बिना किसी भी चटनी में स्वाद नहीं आता है। तो मैंने यहाँ पे ले लिए हैं सात कलियां लहसुन की और करीब चार हरी मिर्च। ये हरी मिर्च थोड़ी लंबी है तो मैं इसको दो हिस्सों में काटकर तैयार कर लूंगी। तो आपको कितनी तीखी चटनी पसंद है उसके हिसाब से आप यहाँ पे मिर्ची का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अमरूद में जो हमने चीरा लगाया था उसको हल्का सा चाकू की मदद से खोल के इसमें हम मिर्च और लहसुन इस तरह से डालते जाएंगे। अच्छे से आपने अंदर तक दबा देना है। तो देखिए आपको वीडियो में नजर आ रहा होगा कि किस तरह से मैंने अमरूद में जो चीरा लगाया था उसके अंदर लहसुन और हरी मिर्च को स्टफ कर दिया है। और ठीक इसी तरह से मैं बाकी बचे हुए लहसुन और मिर्ची को भी अमरूद के अंदर अच्छे से स्टफ कर दूंगी। और मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ ये आपको थोड़ी देर में पता चल ही जाएगा। तो देखिए एक अमरूद तो तैयार है, दूसरे अमरूद में भी मैं ठीक इसी तरह से लहसुन और मिर्च को अच्छे से स्टफ कर लूंगी। तो अमरूद की ये चटनी बहुत ही तीखी, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है। आप इसे किसी भी स्नैक्स के साथ सर्व कर सकते हैं और पराठों के साथ भी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो एक बार आप भी इस चटनी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे पूरा यकीन है ये चटनी आपको बहुत पसंद आएगी। तो देखिए मैंने दोनों अमरूदों को अच्छे से लहसुन और मिर्ची से स्टफ करके तैयार कर लिया है, ये बिल्कुल तैयार है।
तो चलिए अब आगे के प्रोसेस की ओर बढ़ते हैं। अब हमने इस अमरूद को रोस्ट करना है। जी हाँ, आपने डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर इन अमरूदों को अच्छे से रोस्ट करना है। जिस तरह से हम बैगन का भरता बनाने के लिए बैगन को रोस्ट करते हैं ना, ठीक उसी तरह से आपने इसे भी रोस्ट करना है। और मैंने अमरूद के अंदर मिर्ची और लहसुन को इसलिए स्टफ किया था ताकि अमरूद को रोस्ट करते वक्त मिर्ची और लहसुन भी इसके साथ ही रोस्ट हो जाए। इनको रोस्ट करके फिर चटनी बनाने की वजह से चटनी में बहुत ही बढ़िया स्मोकी फ्लेवर आ जाता है, जो कि इस चटनी के स्वाद को और दुगना कर देता है। तो देखिए ये अमरूद अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से हर तरफ से बराबर रोस्ट करके तैयार कर लिया है और अब मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफर कर दूंगी। और ठीक इसी तरह से मैं दूसरे अमरूद को भी रोस्ट करके तैयार कर लूंगी। तो आप में से किस किस ने इस अमरूद की चटनी को बनाकर ट्राई किया है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताना मत भूलिएगा। मैं तो इसे अमरूद की सीजन में पक्का बनाती हूँ और मुझे और मेरे घर वालों को ये काफ़ी पसंद है। और देखिए यहाँ पे ये दूसरा अमरूद भी काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो चुका है, इसको भी मैं प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। और अब हम इन्हें अच्छे से ठंडा होने देंगे, पूरा कम्प्लीटली ठंडा हो जाना चाहिए ये।
A few moments later.
तो देखिए आधे घंटे तक रखने के बाद ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन्हें काट कर तैयार कर लेंगे। तो इसकी जो स्किन है जिसको कि हमने रोस्ट कर लिया था उसको निकाल कर हमने अलग कर देना है। उसका इस्तेमाल हम इस चटनी में नहीं करेंगे, यानी कि जो काला हिस्सा आपको नजर आ रहा है उसको आपने निकाल कर एकदम अलग कर देना है और अंदर वाले गूदे के हिस्से को ही हम इस चटनी में इस्तेमाल करेंगे। और एक बात का आपने और ध्यान रखना है कि इसके अंदर जो बीज होता है, अगर आपको लगे कि वो हार्ड है यानी कि थोड़ा सख्त है तो उसको भी आप हटा दें। अगर वो नरम है तो आप उसका इस चटनी में इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने ये जो अमरूद लिए हैं इनमें इनका बीज काफ़ी सॉफ्ट है, तो मैं यहाँ बीज का भी इस्तेमाल कर रही हूँ इस चटनी में। तो देखिए मैंने यहाँ पे दोनों अमरूदों के छिलके को निकाल कर अलग कर दिया है, यानी कि जो रोस्टेड पार्ट था उसको निकाल कर मैंने अलग कर दिया है और अंदर के गूदे को मैंने यहाँ पे अलग कर लिया है। और अब अमरूद के अंदर जो हमने मिर्ची और लहसुन को स्टफ किया था उसको भी निकालकर हम एक कटोरी में इकट्ठा कर लेंगे। आप चाहे तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। और देखिए यहाँ हमारी मिर्ची और लहसुन भी कितने अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, इनका फ्लेवर भी इस चटनी में बहुत अच्छा लगता है। और अब इस अमरूद के गूदे को हम अच्छे से साफ कर लेंगे, क्योंकि अभी इसमें थोड़ा थोड़ा सा मुझे काला नजर आ रहा है, तो उसको भी हम अच्छे से धोकर या फिर किसी साफ तौलिए से पोंछकर तैयार कर लेंगे। और अब हम इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काटकर एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफर कर देंगे। तो रोस्ट करने की वजह से ये अमरूद काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं और इनमें से ऑलरेडी काफ़ी अच्छी महक आ रही है। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे अमरूद को काट कर इस ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब मैं रोस्ट किए हुए लहसुन और मिर्च को भी इस ग्राइंडर जार में डाल दूंगी। साथ में डाल दूंगी एक चम्मच नमक, इसको आप अपनी टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद मैं डाल दूंगी एक बड़ा चम्मच भुना हुआ साबुत जीरा और दो बड़े चम्मच नींबू का रस। और नींबू का रस डालने के बाद अब इसमें मैं डाल दूंगी एक कप हरा धनिया, साथ में अदरक की तीन पतली स्लाइसेस और आखिरी में आधा कप पानी। और पानी डालने के बाद अब हम जार के ढक्कन को लगा देंगे और इसका एक एकदम बारीक पेस्ट बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो एकदम बारीक आपने पीस लेना है।
धनिया पत्ता डालने की वजह से इसमें काफ़ी अच्छा कलर भी आ जाता है। और ये देखिए हमारी चटनी अच्छे से पिस चुकी है, ये एकदम तैयार है, एकदम परफेक्ट टेक्सचर और कंसिस्टेंसी है। तो ये हमारी अमरूद की चटनी बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसे एक बोल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए कितनी परफेक्ट ये चटनी बनकर तैयार हुई है और यकीन मानिए खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है। तो चलिए अब इसे थोड़ा सा गार्निश भी कर लेते हैं। तो गार्निश के लिए मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ रेड चिली फ्लेक्स का। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स डाल दूँगी और साथ में डाल दूँगी थोड़े से अमरूद के कटे हुए टुकड़े और एक धनिया पत्ता। और ये हमारी चटनी सर्व होने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे ऐसे ही सर्व करें गर्मा गर्म पराठे के साथ या अपने किसी भी फेवरेट स्नैक के साथ।
तो देखिए कितनी परफेक्ट ये चटनी बनकर तैयार हुई है, एकदम परफेक्ट टेक्सचर है, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। और आज मैं इसे गर्मा गर्म समोसे के साथ सर्व करने वाली हूँ। तो ये समोसा भी मैंने घर में ही बनाया है, इसे मैं लहरिया समोसा कहती हूँ। बहुत ही मज़ेदार ये भी बनकर तैयार होता है। इसकी रेसिपी मैं पहले ही आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ और अगर वो रेसिपी आपसे मिस हो गई है तो उसका वीडियो लिंक आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो देखिए कितना परफेक्ट कॉम्बिनेशन है ये अमरूद की चटनी और समोसे का। तो मैं फटाफट ट्राई करके बताती हूँ कैसा लग रहा है। और यकीन मानिए दोस्तों, ये चटनी बहुत ही चटपटी, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार हुई है, एकदम तीखी और इसमें खट्टापन भी एकदम परफेक्ट है। और अमरूद, लहसुन और मिर्ची को रोस्ट करने की वजह से इसमें एक बहुत ही बढ़िया स्मोकी फ्लेवर आ रहा है। तो एक बार मेरे कहने पर आप भी इस अमरूद की चटनी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीन मानिए उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आज ये अमरूद की चटनी की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जिन्होंने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए। Bye bye and a very happy new year to all of you.